सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं देश में धर्म वा मजब के नाम पर आम जन को अपमानित करने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है ताजा मामला उत्तर प्रदेश की राजधानी से आया है किसलिम यूवक से शादी की है और उसका उपनाम अलग-अलग है महिला ने स्वयम के सातरतन स्वैर पासपोर्ट सेवा केंद्र पर कोई इस घटना के बाद प्रदान मंत्री कार्यालय विदेश मंत्री सुस्मा सुराच को ट्वीट किया है महिला के अनुसार पासपोर्ट अधिक्षक विकास मिसरा ने उनसे और उनके पती से अलग-अलग धर्मों के नाम को लेकर सवाल किये इस दोरान वहां मौजूद लोगों ने उनकी जम कर खिली उड़ाई अलाकि घटना के सामने आने के बाद महिला तन्वी और उनके पती अनस सिद्धिकी को दूसरे दिन पासपोर्ट आफिस बुलाया गया इसी बीच पासपोर्ट अधिक्षक विकास मिसरा का तबादला भी कर दिया गया है अफसर के मुताबिक देनी होती है अंडर्टीकिंग होगी चार्च घटना के सामने आने के बाद रिजनल पासपोर्ट अधिकारी प्यूश वर्मा का कहना है कि हिंदू पत्नी वा मुस्लिम पती के अब तक सैक्ड़ो पासपोर्ट बन चुके है पासपोर्ट का पती पत्नी के अलग अलग धर्मों के होने से कोई लेना देना नहीं होता है लेकिन यदि दोनों के सरनेम अलग अलग होते हैं तो नियमा नुसार आवेदख को सादिक आगच पर लिखित गोस्ना देनी होती है जिसमें उनकी साधी और सरनेम का जिक्र जरूरी होता है फिलाल घटना की जांच होगी और जो भी दोशी होगा उस पर कारेवाई होगी पासपोर्ट बनवाने पहुंची तन्वी का कहना है कि उनकी और अनस की साधी 2007 में होई थी साधी के बाद उन्होंने नाम परिवर्तन नहीं की जा जिसके बाद तन्वी अनस ने 19 जून को पासपोर्ट के लिए आवेदन किया अपनी 6 साल की बेटी के साथ बुद्धवार को पासपोर्ट सेवा खेंदर पहुंची तन्वी बताती है कि शुरुवाती दो काउंटर A वा B पर उनकी आवेदन प्रक्रिया पूरी हो गई थी जिसके बाद वह तीसरे काउंटर पर पासपोर्ट अदिक्चक विकास मिस्रा के पास गई जहां धर्म को लेकर उन्हें अपमानित किया गया और वहां मौझूद लोगों और कर्मचारियों दोरा उनकी खिली उड़ाई गई काउंटर C5 पर पहुंचते ही विकास मिस्रा ने दस्तावेज में मुसल्मान देखने के बाद उनसे सवाल जबाब शुरू किया जिसके बाद वहां पहुंचे अनस को अपमानित करते हुए उन्होंने सरनेम बदलने तक की सलाज दे डाली आपको बता दें कि तन्वी ने प्रधान मंतरी कारयले और विदेश मंतरी सुस्वा सुराज से मदद की गुहार लगाते हुए ट्वीट किया था तन्वी ने ट्वीट में लिखा कि मैं अत्यनत पीड़ा और दुख के साथ यह ट्वीट टाइप कर रही हुँ लखनव इस्तित्रतन स्क्वार पासपोर्ट कारयले में विकास मुस्राद्वारा किये गए वेवहार से मुझे बहुत परिशानी हुई है मेरे दिल को चोट लगी है अगले ट्वीट में तन्वी लिखती है महोदिया मुझे उमीद नहीं थी पासपोर्ट आफिस जैसी जगह पर नागरिकों के साथ ऐसी मौरल पुलिसिंग की जाएगी उसने ना सिर्फ मेरा बलकि मेरे पती अनस सिद्धिकी का भी पासपोर्ट रोका यह मेरे लिए शॉक्ट करने वाला था निउस टाइम्स के लिए गौरफ शुकला की या रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और हर अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं